So good morning guys, तो चलिए स्टार्ट करते हैं 30 जून के इंपॉर्टेंट Current Affairs को। तो इस प्रश्न में आपसे पूछ रहे हैं, अभी हाल ही में राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा 29 जून को। तो सांख्यिकी और आर्थिक नियोजन के क्षेत्र में प्रोफेसर प्रशांत चंद महालनोबिस द्वारा किए गए महत्वपूर्ण योगदान का सम्मान करने के लिए हर साल 29 जून को नेशनल स्टैटिस्टिक डे के रूप में मनाया जाता है। पीसी महालनोबिस, इनको भारतीय सांख्यिकी का पिता या भारतीय सांख्यिकी का जनक भी कहा जाता है। पहली बार इस दिन को हमने 2007 में मनाया था और इस बार की थीम बहुत बड़ी है, फिर भी मैं आपको शो कर देता हूं। ये रही इसकी थीम। देखो, पीसी महालनोबिस की बात करें, इन्होंने योजना आयोग को आकार दिया और 1955 से 1967 तक ये योजना आयोग का हिस्सा थे। उन्होंने 1931 में भारतीय सांख्यिकी संस्थान की स्थापना में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। तो भारतीय सांख्यिकी संस्थान, इसकी स्थापना 1931 में होती है, ये भी ध्यान रख लेना। इसका मुख्यालय कोलकाता में है। अच्छा देखो, ये तो हो गया हमारा राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस, नेशनल स्टैटिस्टिक डे। एक विश्व सांख्यिकी दिवस भी होता है, वो हम मनाते हैं 20 अक्टूबर को। अब इंपॉर्टेंट डे वाला क्वेश्चन है और इस महीने का ये आखिरी दिन भी है, तो इस महीने के जितने भी इंपॉर्टेंट डेज हैं वो सारे मैं आपको एक बार रिवाइज कराऊंगा, लेकिन इस क्वेश्चन में नहीं कराऊंगा, आगे कराऊंगा। अभी हम अगला प्रश्न देखते हैं। चलिए फिर बताइए, हाल ही में लिथियम आयन बैटरी के आविष्कारक का अभी निधन हो गया, उनका नाम क्या है? तो आंसर होगा जॉन बैनिस्टर गुडएनफ। तो अमेरिकी साइंटिस्ट थे ये जॉन बी गुडएनफ, जिनका अभी 100 वर्ष की उम्र में निधन हो गया। मतलब अभी एक महीने बाद ये 101 वर्ष के होने वाले थे, लेकिन उससे पहले ही निधन हो गया इनका। वे लिथियम आयन बैटरी के निर्माता थे और इनका नाम आपने जरूर सुना होगा क्योंकि 2019 में केमिस्ट्री का नोबेल पुरस्कार मिला था इनको। और आप यूं भी कह सकते हो कि नोबेल पुरस्कार पाने वाले ये सबसे उम्र दराज व्यक्ति भी थे। अच्छा, नोबेल पुरस्कार की बात हुई है और वो भी केमिस्ट्री का, तो एक प्रश्न तो बनेगा ना कि 2022 का केमिस्ट्री का नोबेल पुरस्कार किसे मिला था? तो 3 जनों को मिला था। उनके नाम क्या है? कैरोलिन बर्टोजी, मॉर्टेन मेल्डाल और बेरी के शार्पलेस। वैसे नोबेल पुरस्कारों को याद करने का ट्रिकी वीडियो हमने ऑलरेडी बना दिया है, अगर किसी ने वो नहीं देखा और नोबेल पुरस्कार याद करने हैं तो प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हैं या सीधा सा सर्च मारिए Nobel prize tricks by crack exam. बाकी आप जानते हो जेम्स चैडविक, ये इन्होंने किसके आविष्कारक थे? ये न्यूट्रॉन के। और मार्टिन कूपर मोबाइल फोन के आविष्कारक थे, जबकि दिमित्री मेंडलीफ ये पीरियोडिक टेबल के आविष्कारक थे। तो साइंस में इस तरह के प्रश्न बनते हैं अक्सर, तो ध्यान रखना ये। बढ़ते हैं आगे। फिर बताइए, हाल ही में उत्तर प्रदेश के किस उत्पाद को जीआई टैग मिला? तो आंसर होगा उपर्युक्त सभी। तो अभी जून 2023 में उत्तर प्रदेश के 7 उत्पादों को जीआई टैग मिला है। वो 7 उत्पाद कौन-कौन से हैं? अमरोहा ढोलक, महोबा गोरा पत्थर हस्तशिल्प, मैनपुरी तारकशी, Sambhal horn craft, Baghpat home furnishing, Barabanki handloom product और कालपी हैंडमेड पेपर। अच्छा, अभी कुछ समय पहले आपको याद होगा अभी उत्तर प्रदेश के बनारसी पान को और बनारसी लंगड़ा आम को जीआई टैग मिला था। वैसे अभी जम्मू कश्मीर के बसोहली पेंटिंग को जीआई टैग मिला था। बिहार के मरचा चावल को जीआई टैग मिला था और छत्तीसगढ़ के धमतरी जिले के नागरी दूबराज चावल को जीआई टैग मिला था। मध्य प्रदेश के रीवा जिले के सुंदरजा आम को जीआई टैग मिला तो मध्य प्रदेश के मुरैना जिले की गजक को जीआई टैग मिला। अभी हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा चाय को यूरोपीय जीआई टैग मिला था। मध्य प्रदेश की गोंड पेंटिंग को जीआई टैग मिला था। जीआई मतलब क्या होता है? ज्योग्राफिकल इंडिकेशन। अधिनियम आया था 1999, लागू हुआ 2003 में और पहला जीआई टैग मिला था सन 2004 में पश्चिम बंगाल की दार्जिलिंग टी को। और किसी भी प्रोडक्ट को अगर जीआई टैग मिलता है तो वो कितने सालों के लिए वैलिड रहता है? तो आंसर होगा 10 सालों के लिए, जबकि पेटेंट होता है 20 सालों के लिए। ये थोड़ा सा अंतर ध्यान रखना। हम बढ़ते हैं आगे। फिर बताइए, अभी हाल ही में पहली महिला कबड्डी लीग का खिताब किसने जीता? तो आंसर होगा उमा कोलकाता ने। अच्छा, ये पहली महिला कबड्डी लीग है। इसका आयोजन कहां पे हुआ? दुबई में, 12 जून से लेकर 27 जून तक। इसमें 8 टीमों ने हिस्सा लिया और इसे जीता किसने? उमा कोलकाता ने। किसे हराया या उपविजेता रहा कौन? पंजाब पैंथर्स। और कबड्डी से एक प्रश्न आप याद रखना कि 2025 में जो चौथे कबड्डी विश्व कप है उसका आयोजन कहाँ पे होगा? तो इंग्लैंड में होगा। और ये प्रश्न इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि ये पहली बार होगा जब कबड्डी विश्व कप एशिया के बाहर होगा। अभी जो जूनियर कबड्डी विश्व चैंपियनशिप 2023 जो कि इसका दूसरा संस्करण था, हुआ था ईरान में, उसको भारत ने जीता था ईरान को हरा के। तो ये भी ध्यान रखना आप। चलिए फिर बताइए, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय क्षुद्र ग्रह दिवस कब मनाया गया, यानी कि इंटरनेशनल एस्टेरॉइड डे? तो आंसर होगा 30 जून को। तो हर साल 30 जून को मनाते हैं इंटरनेशनल एस्टेरॉइड डे। उद्देश्य क्या है मनाने का? जो क्षुद्र ग्रह हैं, जो एस्टेरॉइड्स हैं, उसके प्रभाव खतरों के बारे में सार्वजनिक जागरूकता बढ़ाना। और 30 जून को ही क्यों मनाते हैं? तो एक्चुअली में 30 जून 1908 में रशिया के साइबेरिया में एक नदी है, तुंगुस्का नदी। तुंगुस्का जो नदी है उसी के पास में क्षुद्र ग्रह की एक बहुत बड़ी घटना होती है, जिसे क्षुद्र ग्रह के चलते धरती पर हुआ अब तक का सबसे बड़ा नुकसान बताया जाता है। तो इसीलिए हम 30 जून को ये क्षुद्र ग्रह दिवस के रूप में मनाते हैं। अब आपको पता चल गया 30 जून को ही क्यों मनाते हैं। क्षुद्र ग्रह यानी कि एस्टेरॉइड और एस्टेरॉइड बेल्ट ये किन दो ग्रहों के बीच में पाई जाती है, अगर ये प्रश्न आता है तो ये मंगल ग्रह और बृहस्पति यानी कि मार्स और जुपिटर के बीच में है। अच्छा, मार्स के दो उपग्रहों के नाम बताइए, तो सबको पता है फोबोस और डिमोस। ये जो डिमोस है ये सौर मंडल का सबसे छोटा उपग्रह है, अच्छा, बृहस्पति से एक पॉइंट आपको और याद आएगा। अभी इसमें 12 नए उपग्रह खोजे गए थे और पहले से 80 थे जो हमें पता है, तो टोटल कितने हो गए? 92। तो अब सबसे ज्यादा चंद्रमा किसके हो गए हैं? जुपिटर के हो गए, अभी तक शनि के थे, लेकिन अब बृहस्पति जुपिटर के हो गए कितने? 92। अब हम जून के इंपॉर्टेंट डेज को रिवाइज करने वाले हैं। देखो, 1 जून को वर्ल्ड मिल्क डे मनाया, 3 जून को वर्ल्ड बाइसिकल डे, 5 जून को वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे, 7 जून को विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस, 8 जून को विश्व महासागर दिवस और 8 जून को ही वर्ल्ड ब्रेन ट्यूमर डे। फिर 12 जून को विश्व बाल श्रम निषेध दिवस, 13 जून को अंतर्राष्ट्रीय रंगहीनता जागरूकता दिवस, 14 जून को वर्ल्ड ब्लड डोनर डे, 15 जून को विश्व बुजुर्ग दुर्व्यवहार दिवस, 15 जून को ही ग्लोबल विंड डे, 16 जून को अंतर्राष्ट्रीय परिवार प्रेक्षण दिवस, 17 जून को विश्व मरुस्थलीकरण और सूखा रोकथाम दिवस, 18 जून को सस्टेनेबल गैस्ट्रोनॉमी डे, 19 जून को विश्व सिकल सेल जागरूकता दिवस, 20 जून को विश्व शरणार्थी दिवस, 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योगा दिवस, 21 जून को वर्ल्ड म्यूजिक डे, 21 जून को वर्ल्ड हाइड्रोग्राफी डे, 23 जून को संयुक्त राष्ट्र लोक सेवा दिवस, 25 जून को अभी नाविक दिवस मनाया था और 26 जून को वर्ल्ड ड्रग डे के रूप में मनाया। अब इसमें अगर एक आध डे छूट गया है और आपको वो याद आ रहा है तो कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए। और अब जून का महीना समाप्त हो चुका है तो ये डेज अब आपको याद हो जाने चाहिए। और अगर डेली आप हमारे Current Affairs का लेक्चर पढ़ते होंगे तो आपने देखा होगा जब भी डे वाला प्रश्न आता है किसी भी महीने का, उस महीने के जितने भी डेज हो चुके होते हैं मैं आपको बार बार रिवाइज कराता हूँ। और कारण यही है बार बार रिपीट कराने का, बार बार रिवाइज कराने का, कि आपको वो याद हो जाए महीने के एंड होने तक, बशर्ते आप साथ साथ बोला भी करें। जिस तरह से मैं बोलता हूं तो आप भी बोला करें, बोलने से चीजें ज्यादा जल्दी याद होगी और ज्यादा लंबे समय तक याद रहेगी। तो थोड़ी सी एनर्जी तो आपको भी लगानी पड़ेगी। अभी हम बढ़ते हैं आगे। चलिए फिर बताइए, हाल ही में मैरिलेबोन क्रिकेट क्लब ने विश्व क्रिकेट समिति में किस भारतीय महिला क्रिकेटर को शामिल किया? तो आंसर होगा झूलन गोस्वामी। तो अभी मैरिलेबोन क्रिकेट क्लब ने अभी वर्ल्ड क्रिकेट समिति में तीन नए क्रिकेटरों को, तीन नए सदस्यों को शामिल किया है, जिनमें से एक भारतीय भी है। कौन? झूलन गोस्वामी को। बाकी दो इंग्लैंड के हैं, एक तो हीदर नाइट और एक इयन मॉर्गन। बाकी हरमनप्रीत कौर, आप जानते हो अभी जो पहली प्रीमियर लीग हुई थी उसकी विजेता रही थी मुंबई इंडियंस, उसकी कप्तान यही थी हरमनप्रीत कौर। और वैसे अभी ये प्यूमा इंडिया के ब्रांड एम्बेसडर भी बनी है। स्मृति मंधाना अभी वुमेन्स प्रीमियर लीग में सबसे महंगी प्लेयर यही थी, रॉयल चैलेंजर्स बंगलुरु ने खरीदा था इनको। आप जानते हो अभी ICC women's under 19 T twenty world cup जो पहली बार हुआ था साउथ अफ्रीका में, उसको किसने जीता था? भारत ने, इंग्लैंड को हरा करके। तो ध्यान रखना, ये बढ़ते हैं आगे।
फिर बताइए, अभी हाल ही में जारी क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2024 में टॉप 10 में शामिल एशिया का एकमात्र संस्थान कौन सा है? तो आंसर होगा नेशनल यूनिवर्सिटी ऑफ सिंगापुर। तो हम बात कर रहे हैं क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2024 की, जिसमें टॉप पर कौन है अगर बात करें तो MIT, Massachusetts Institute of Technology, America का ये लगातार ये 12वीं बार इस लिस्ट में टॉप पर है। दूसरे पे यूके का कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी है, लेकिन टॉप आप याद रखना एमआईटी टॉप पर है। और इस रैंकिंग की बात करें, ये इस बार इसका 20वां संस्करण है। पहली बार ये जारी हुआ था 2004 में। और हम जैसे कि प्रश्न के अनुसार बात करें तो टॉप 10 में एशिया का एकमात्र संस्थान ये है नेशनल यूनिवर्सिटी ऑफ सिंगापुर, ये भी ध्यान रखना पॉइंट। और भारत के आप जानना चाहो तो आपको बता दूं कि भारत का एक भी यूनिवर्सिटी टॉप 100 में तो नहीं है। फिर आईआईटी बॉम्बे आ जाता है 149 नंबर पे, जो कि इंडिया में टॉप पर है। आपको याद होगा अभी हमारे शिक्षा मंत्रालय ने जो नेशनल इंस्टीट्यूट रैंकिंग फ्रेमवर्क जारी किया था, उसमें ओवरऑल कैटेगरी में कौन टॉप पे था? आईआईटी मद्रास। और अभी टाइम्स हायर एजुकेशन की 2000 की 2023 की वार्षिक एशिया यूनिवर्सिटी रैंकिंग आई थी, उसमें टॉप पे चाइना का सिंघुआ यूनिवर्सिटी था, दूसरे पे चाइना का पेकिंग यूनिवर्सिटी था और तीसरे पे ये सिंगापुर की नेशनल यूनिवर्सिटी थी। और भारत का Indian Institute of Science 48 number पे था। लेकिन क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग में टॉप 10 में शामिल एशिया का एकमात्र संस्थान यही है, नेशनल यूनिवर्सिटी ऑफ सिंगापुर। तो ये ध्यान रखना। वैसे हमारे शिक्षा मंत्री कौन है? धर्मेंद्र प्रधान है। बढ़ते हैं आगे। चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में लैब ग्रोन मीट के उत्पादन और प्रयोग की मंजूरी देने वाला दुनिया का दूसरा देश कौन सा है? तो आंसर होगा अमेरिका। तो लैब ग्रोन मीट मतलब ऐसा मीट जिसे आर्टिफिशियली लैब में बनाया गया है, और अब इसे मंजूरी देने वाला दूसरा देश बन गया है अमेरिका। तो पहला देश कौन सा था भाई? पहला देश था सिंगापुर। अच्छा, लैब में ये कैसे बनता है? तो इसमें जिस जानवर का मीट चाहिए उसकी कोशिकाएं लेकर के उसे कई दशक तक डीप फ्रीज किया जाता है। बाद में उन्हें स्टील के टैंकों में उगाया जाता है, जहां उन्हें ऐसे पोषक तत्व दिए जाते हैं जो जानवरों के खाने के समान होते हैं। आपको याद होगा कुछ समय पहले एक प्लांट बेस्ड मीट कंपनी है गुड डॉट, उसने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया था? तो आंसर होगा नीरज चोपड़ा को, जिनका संबंध जेवलिन थ्रो से है, भाला फेंक। तो ध्यान रखना ये। बढ़ते हैं आगे। चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में दिव्य कला मेले 2023 का आयोजन ये कहां पे किया गया? तो आंसर होगा जयपुर में। तो दिव्यांगजन सशक्तिकरण विभाग जयपुर राजस्थान में दिव्य कला मेले का आयोजन कर रहा है 29 जून से लेके 5 जुलाई 2023 तक। और इस कार्यक्रम का उद्देश्य क्या है? देश भर के विकलांग उद्यमियों और कारीगरों के उत्पादों और शिल्प कौशल को प्रदर्शित करने के लिए एक मंच प्रदान करता है। मतलब एक प्लेटफॉर्म देना ही इसका मुख्य उद्देश्य है। और ये इस बार इसका छठवां संस्करण है।
इसके पहले के पांच संस्करण नई दिल्ली, मुंबई, भोपाल, गुवाहाटी और इंदौर में हुए थे। ये छठा हो रहा है जयपुर में, तो ये ध्यान रखना। बढ़ते हैं आगे। फिर बताइए, अभी हाल ही में इंटरनेशनल परफॉर्मिंग आर्ट्स फेस्टिवल ने पहला कला क्रांति लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार किसे प्रदान किया? तो आंसर होगा पंडित पीडी बाउल को। तो कला क्रांति लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड ये पहली बार दिया गया है, कहाँ? कोलकाता में। और किसने प्रदान किया? तो पश्चिम बंगाल के जो वर्तमान गवर्नर हैं सीवी आनंद बोस ने। किसे दिया अभी? तो पंडित पीडी बाउल को। ये बाउल सम्राट के नाम से भी फेमस हैं, इन्हें पद्मश्री भी मिल चुका है और अभी ये और अभी ये पहला कला क्रांति लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार मिला इन्हें, पहली बार मिल रहा है ये भी, तो प्रश्न इंपॉर्टेंट हो जाता है। अच्छा, यहाँ पे ऑप्शन में जाकिर हुसैन का नाम है। आप मुझे बताओ अभी इन्हें कौन सा पद्म पुरस्कार मिला था? पद्म भूषण, पद्म विभूषण या पद्मश्री? और मैंने आपको कल के वीडियो में बता दिया था कि मैं दो दिनों के लिए आउट ऑफ स्टेशन हूँ, तो मैं वीडियो बना पा रहा हूँ, ये बड़ी बात है मेरे लिए, तो ज़्यादा एक्सप्लेन मैं चीज़ों को कर नहीं पाऊंगा, इसलिए ज़्यादा मैं क्वेश्चन को एक्सप्लेन कर रहा हूँ या एक्स्ट्रा फैक्ट्स में ऐड नहीं कर पा रहा हूँ। तो उम्मीद है आप लोग समझ गए होंगे। अभी हम कल के Current Affairs का क्विक रिविजन जरूर करेंगे। तो पहला प्रश्न पूछा गया कि ऊर्जा संक्रमण सूचकांक 2023 में भारत कौन से स्थान पर रहा? तो आंसर होगा 67, टॉप पे स्वीडन था। फिर पूछा रॉ हिटमैन नाम की बुक को किसने लिखा? एस हुसैन जैदी ने। फिर पूछा अभी किस राज्य में ऑपरेशन कन्विक्शन लॉन्च किया गया? तो आंसर होगा उत्तर प्रदेश। फिर पूछा अभी हिंदुस्तान यूनिलीवर के एमडी सीईओ कौन बने? तो आंसर होगा रोहित जावा। फिर पूछा अभी सोलहवें विशेष ओलंपिक विश्व खेल 2023 का आयोजन ये कहाँ किया गया? बर्लिन जर्मनी में। फिर पूछा अभी कौन सा बैंक क्रेडिट कार्ड के माध्यम से यूपीआई भुगतान की अनुमति देने वाला पहला सरकारी बैंक बना? केनरा बैंक। फिर आपसे पूछा कि संयुक्त राष्ट्र बाह्य अंतरिक्ष मामलों के निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया? आरती होलामेनी को। फिर आपसे पूछा भी केंद्र सरकार ने पशु चिकित्सा और टीकों के लिए कौन सा पोर्टल लॉन्च किया? तो आंसर होगा नंदी पोर्टल। फिर आपसे पूछा कौन सा देश सड़क नेटवर्क के मामले में दूसरे में दूसरा सबसे बड़ा देश बन गया? तो आंसर होगा भारत। पहला अमेरिका है, दूसरे पे भारत और तीसरे पे चाइना। और आखिरी प्रश्न था कि पहले यूनेस्को एआई फोजन अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा उपर्युक्त सभी। और गाइज अगर वीडियो को आपने लाइक नहीं किया तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दें, अपने दोस्तों के साथ में भी जो भी आपका स्टडी ग्रुप होता है, व्हाट्सएप ग्रुप होता है, शेयर ज़रूर कीजिएगा प्लीज़। अब होमवर्क प्रश्न देखेंगे हम। बाकी इनकी क्विज बना करके मैंने अपलोड ज़रूर कर दिया आपकी crack exam application पे, PDF भी आपको मिल जाएगी। अभी PDF दो दिनों से नहीं बन पा रही है, लेकिन मिल जाएगी आपको। Crack exam application का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। अब होमवर्क प्रश्न देखते हैं और सेशन एंड करते हैं। तो कल के वीडियो में आपसे पूछा था कि भारत की स्थानीय भाषाओं को डिजिटल दुनिया में बढ़ावा देने के लिए प्रोजेक्ट एलोरा को किसने शुरू किया? तो आंसर होगा माइक्रोसॉफ्ट। आप सभी ने प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर दिया। अब ये रहा आज का आपका होमवर्क प्रश्न।